नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस क्लास में एक english story के माध्यम से आपको english पढ़ना, लिखना और बोलना तीनों सिखाने वाले हैं। हाँ दोस्तों, यदि आप अंग्रेजी बोलना सीखना चाहते हैं, पढ़ना सीखना चाहते हैं, लिखना सीखना चाहते हैं तो यह क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप ही के लिए है। दोस्तों इस क्लास में मैं आपको एक एक वर्ड को हिंदी में ट्रांसलेट कर कर के मैं आपको पढ़ाऊंगा, एक एक सेंटेंस को हिंदी में ट्रांसलेट कर कर के मैं आपको बताऊंगा। तो आइए बिना देरी किए हुए इस क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। The golden touch of Midas, इस स्टोरी का नाम है golden touch of Midas. देखिए यहाँ गोल्ड से गोल्डन बना है, गोल्ड मीन्स होता है सोना और गोल्डन मीन्स होता है स्वर्णिम, ठीक ना। टच, टच मीन्स छूना, स्पर्श करना। तो मिडास का मतलब कि स्वर्णिम स्पर्श, मिडास का स्वर्णिम स्पर्श। देखिए दोस्तों स्टोरी को हम लोग पढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग समझेंगे। वंस अपॉन अ टाइम, एक बार की बात है। कह रहा है कि वंस अपॉन अ टाइम, एक बार की बात है। There was a Greek king. देखिए देयर जो है सब्जेक्ट के रूप में यूज किया गया है। कह रहा है कि there was a Greek king, एक ग्रीक राजा थे। एक बार की बात है कि एक ग्रीक राजा थे मिडास, जिसका नाम क्या था, मिडास था, ठीक ना। He was very rich. देखिए he was very rich, वे बहुत धनी थे। मिडास नाम का जो राजा थे बहुत धनी थे। एंड और हैड लॉट्स ऑफ गोल्ड, और उनके पास बहुत अधिक मात्रा में सोना था। क्या था? उनके पास बहुत सोना था, वो बहुत धनिक थे, धनी थे। कौन थे? मिडास, जो कि ग्रीक का राजा थे, ठीक है। He had a daughter who he loved a lot. देखिए कह रहा है कि he had a daughter, उनके एक बेटी थी, मिडास राजा की एक बेटी थी। Who he loved a lot, a lot मतलब बहुत होता है, जिससे वो बहुत प्रेम करते थे, बहुत प्यार करते थे, बहुत मानते थे अपने बेटी को, ठीक ना। कौन? राजा। राजा अपने बेटी को बहुत मानते थे। वन डे, एक दिन, मिडास फाउंड एन एंजल। देखिए एंजल मीन्स होता है देवी, ठीक ना, एंजल मीन्स होगा देवी। कह रहा कि वन डे, एक दिन, Midas found an angel in need of help. एक दिन बहुत तपस्या के बाद मिडास को देवी से भेंट हुआ, ठीक ना।
अपने मदद के लिए देवी से भेंट किए। क्यों भेंट किए ये देखिए, उनको और धनी बनना था, उनके अंदर और धनी बनने की इच्छा थी। तो उसने कई दिनों तक, कई महीनों तक तपस्या किए, उसके बाद उनको देवी से दर्शन हुआ। He helped her and in return she agreed to grant a wish. देखिए बहुत तपस्या के बाद कह रहा कि he helped हर माने बहुत उनकी आराधना किए, बहुत उनकी तपस्या किए, उसके बदले में कह रहा कि इन रिटर्न, उसके बदले में she agreed, वो इनसे प्रसन्न हुई, सहमत हुई, प्रसन्न हुई, टू ग्रांट अ विश, और बोली कि तुम मुझे से मांगो, क्या मांगना चाहते हो, अपनी इच्छा प्रकट करो, मैं तुम्हारी इच्छा को पूरी करूंगा। कौन? देवी से। देवी ने बोला राजा को कि तुम मांगो मुझसे क्या मांगना चाहते हो, मैं तुमसे प्रसन्न हुई, ठीक ना। Midas wished that everything he touched would turn into gold. देखिए यहाँ पे कह रहा है, खूब ध्यान से देखिए, यहाँ पे कह रहा है कि मिडास विश्ड, मिडास जो थे वो अपनी इच्छा रखे, उसने उनसे मांगा, क्या मांगा? एवरीथिंग ही टच्ड, माने कोई भी चीज़ जो वो छू दे, टच्ड माने छू दे, स्पर्श कर दे, एवरीथिंग कोई भी चीज़, जो राजा मतलब बोले कि मैं जो भी चीज़ को स्पर्श कर दूं, वुड टर्न वो बदल जाए, क्या चीज़ में बदल जाए? इनटू गोल्ड, सोने में। राजा बोले कि मैं जो भी चीज़ को स्पर्श करूं वो सोने में बदल जाए, ये मुझे आप वरदान दीजिए। His wish was granted, उसकी इच्छा पूरी करने की देवी ने ऐसा आशीर्वाद दे दिया कि ऐसा ही होगा, तथा अस्तु ऐसा ही होगा, ठीक ना। ऑन his way, उसके रास्ते में जब वो घर जा रहा था, कह रहा कि ऑन his way home मतलब घर जाते समय रास्ते में, ही टच्ड उसने छुआ, टच से टच्ड बना है पास्ट फॉर्म में, ठीक ना, उसने छुआ rocks and plants and they turned into gold. रास्ते में उसने बहुत सारे पत्थर को छू दिए, बहुत सारे पौधों को छू दिए, ठीक ना। तो ये सब जो था, जैसे ही वो छूता था क्या बन जाता था? सोना बन जाता था। छूते ही वो सोने में परिवर्तित हो जाता था। रास्ते में इसने बहुत सारे पत्थर को, बहुत सारे सोने को, बहुत सारे चट्टान को, बहुत सारे पौधों को, बहुत सारे चट्टान को इसने छू दिया, जो कि सोने में बदल गया।
As he reached home, और वो जैसे ही घर पहुँचे, मतलब कि छूते हुए जैसे ही वो घर पहुँचे, इन एक्साइटमेंट, एक्साइटमेंट मीन्स होता है खुशी, उल्लास, उत्सुकता। तो बहुत खुश थे राजा क्योंकि उनको वरदान मिला था कि वो जो चीज़ भी छुएंगे वो सोना हो जाएगा, जिसका उनको काफ़ी पहले से तपस्या थी। उनको सोना से बहुत ही प्यार था, बहुत ही प्रेम था। जिस प्रकार वो अपने बेटी से प्यार करते थे उसी प्रकार उनको सोना से भी प्यार था। इस स्टोरी में इसका चर्चा नहीं है, मैं थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। वो इतना सोना से प्यार करते थे कि अपने बेटी का नाम भी सोनपरी रख दिए थे, ठीक ना। सोना से प्यार करने के कारण उनको बहुत प्रेम था सोना से। तो कह रहा कि इन एक्साइटमेंट, बहुत खुश थे, खुशी में ही हग्ड his daughter, बहुत खुशी में क्या किया, अपने बेटी को गले लगा लिए, क्योंकि वो बेटी से बहुत प्रेम करते थे तो वो अपने बेटी को गले लगा लिए। Who turned into gold, जैसे ही वो गले लगाए क्या हुआ, उनकी बेटी भी सोने में बदल गई। जैसे ही वो गले लगाए उनकी बेटी भी सोने में बदल गई, परिवर्तित हो गई। मिडास वाज डेवास्टेटेड, अब जो मिडास थी वो बहुत ही मिडास वाज डेवास्टेटेड, मिडास जो थे सदमा में पड़ गए, सदमाग्रस्त हो गए। यहाँ डेवास्टेटेड का मतलब होता है सदमाग्रस्त, सदमे में आ गए कि अचानक ये क्या हो गया। एंड he had learnt, और इससे उनको सीख मिली। क्या सीख मिली? His lesson, मतलब इससे उनको सीख मिली। अपॉन लर्निंग his lesson, इस लेसन से भी हमें क्या सीख मिलता है ये देखिए। Midas ask the angel to take his wish away. Midas was devastated, Midas बहुत ही सदमा में पड़ गए, सदमाग्रस्त हो गए, उनको बहुत दुख हुआ ये चीज़ जैसे ही हुआ, उनकी बेटी सोने में बदल गई जिसको वो काफ़ी प्रेम करते थे।
And he had learned, और इससे उन्होंने क्या सीखा, his lesson, मतलब इससे उनको बहुत बड़ी सीख मिली, उनको इससे ऐसे होने से उनको बहुत बड़ी सीख मिली। Upon learning his lesson Midas asked the angel to take his wish away. इससे उनको बहुत बड़ी सीख मिली और वो देवी से बोले कि वो जो मेरी इच्छा थी उसको वापस कर दें, यानी जो भी उनको मिला था वरदान कि जिस भी चीज़ को वो छू देंगे तो वो सोने में बदल जाएगा, इसको वापस ले लें। ये चीज़ वो एंजल से आराधना करने लगे। देखिए मोरल ऑफ the story, इस स्टोरी का मोरल क्या है ये चीज़ देखिए। Greed is not good for you, लालच किसी के लिए भी अच्छा नहीं होता है, इसलिए लालच नहीं करना चाहिए इंसान को, ठीक ना। Be content and satisfied to lead a happy and fulfilling life. अपने जीवन में हमेशा मतलब कि धैर्यपूर्वक रहें, संतोष बनाए रखें, ठीक ना, ज़्यादा लालच नहीं करें क्योंकि ज़्यादा लालच बुरी बला होता है। तो दोस्तों यह स्टोरी कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, और यदि अभी भी आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज की क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।